यशो मदी महिया के नंदे लाला महिया, वारेक फल वाली महिया आई है मुझे उन्छे फल लेना है मैं उन्हें क्या मुल्य दू? लल्ला, कुछ पानो है तुछ देना भी पड़ेगो मुल्य ऐसा होनो चाहिए कि विक्रेता को कम ना लगे और स्वैम देने वाले को अधिक ना लगे मैया, आपी बता दो ना मेरा लल्ला इत्ता बड़ा हो गव है मैं क्या बताओ? जे निर्डे स्वैम ले ले मैं समझ गो मैया फलों के बदले क्या मुल्य देनों है मुझे? कैसा शड़यंत्र है ये एक कायर को मेरे मित्र के सिंहासन पर चो गठाया आपने ये कोई शड़यंत्र नहीं अंतिक उपाय है राक्षष राजबाडासूर तिर्ना ब्रत किंडित्यू के बाद महराज कंस पूरी तरह से तूट चुके थे तभी उन्होंने निन्ने लिया कि वो भीशन तपस्या करेंगे जब तक मा कंकाली उन्हें स्वयम आशिरवाद नहीं दे देती उस विश्नु अवतार के वध के लिए उन्हें आवेश्चक शक्तियां परदार नहीं करती तब तक वो इस तपस्या से नहीं उठेले चित्ता लेक आओ है उससे अधिक तो गिरा दियो इसने ये लो आपके लिए मुल्या ले आया मैं ये दो चार दानों से तो एक समय की भूग भी ना मिटेगी मेरी हाँ कहाँ गड़? मैं तो मुठी बर के लाया था शमा करना फल वाजी महिया शमा करना फल वाजी महिया क्या कहा तुम्ही? शमा करना फल वाजी महिया महिया आप इच्छे रखो, मैं आल आता हूं चंता मत करो मया, इससे अधिक आल आँगा मैं रुको, तुने मुझे मैया कहके पुकारो है, मेरे लिए इतना ही परियाप्त है लो, अब कर लो बात, वो आप जित्ती बार बोलोगे, मैं उत्ती बार बोलूगा मैया, मैया, मैया मैया, मैया, मैया तो क्या तू, और घोपलियों की तरह, मेरे गोट में भी बैठ सकतो है फिर तू, जित्ते फल कहेगो, उत्ते दे दो गित्त सची मै, आपके लिए इतना मुल्य प्राप्त हो जाएगा हाँ सोच लो, मैया, बदले में खूली भर के फल लूगा मेरा आश होके तो नहीं जाओगी ना ना लल्ला, मैं पूरी तरह संतुष्ट होके जाओँगी सची कह रही हो ना मैया बबा ने कही थी, कोई भी निराश होके त्वाल से नहीं जाना चीए बस एक बार और मैया बोलके मेरी गोल में बहजा लल्ला इससे अधिक और कचुना चाहिए मुझे, कचुना ठीक है मैया, आना को गोल में बठाने के लिए तयार हो जाओ और धे सारे फल देने के लिए भी यह शूमती मैया के नंदे लाला यह शूमती मैया के नंदे लाला अरे मैया गोन में बैठा हूँ तने एक दुलार भी ना करोगी सब्सक्राइब मरो हरिष्णा वो परा भी ना सब्सक्राइब सच्ची माया आप एस्तमुलियो से संतुष्ट हो ना मैं बहुत संतुष्छू लल्ला, बहुत ही प्रसंद, इतनी कि इससे अधिक पहले कभी नहीं हुई थी फिर मेरी जोली भी भरदो मैया जशोदा जी, आपका लल्ला तो मोल भाव में हम सबसे सया नो निकलो तो आप तो होगाओ न सित कि मेरा काना अच्छा बालत है जए इतनी सी आयू में समझ को है कि वस्तुओं के मुल्य से अधिक मुल्यवान होती है, मन की भावना है पूरे टोक्री भड़ना मैया, कई फल कमना पर जाए रभू, इतने फल में क्या होगा? मित्रों को अभी तो खिलाने होंगे इतने दो सुबली खा जाएगा मैया, और दो ना और कोपी उन्हें मांग लिये तो रहा, कोपी खुब तुए ने है ना आदे तो अकले इस सुलक्षना चाची खा जाएगी लगता है कुछ आदे की मुल्य भाव कर लियो इसने मैया, यह अम्रूद किसके लिए बचा रही हो यह भी दे दो ना फल तुमें सारी दे दू लला पर क्या तुम उठा पाओगे हाँ मैया, उठा लूँगा आचा लला फल तो जीवन भर बेचे हैं पर तेरे जैसा ग्राग कभी ना मिलो आज तुझे ये फल देखे और तुझसे अनुखा मुल्य लेके आनन से भी अधिक परम आनन मिलो है मुझे मुझे भी आपसे फल लेकर बहुत आनन दाया मैया मुझे टुझे ये अरे लल्ला इत्ते सारे फल माया उनके पास जीटे थे सारे ले आया मैं अब आपकी सक्किया और मैं सक्काओ दोनों के रिए प्राप्त है ये बुड़ी माय ने अबोध वालक समझ के कच्छू मांगो ही ना और सब देखे चली गए नाना मुझे जा के उनके हाथ में कच्छू रखनो चाहिए माई माई क्या हुआ देखो ना जी एक माई आय थी इत्ते सारे फल दे गई है लल्ला को और उसके बदले में कुछ भी ना लियो उन्हें ढून रहे थी के कुछ देदू उसके बदले में तुम चिंता ना करो यह सुधा मैं देख कर आतो प्रद्ध महिला है अधिक दूर ना गई होगी उन्हें उचित मुल्य भी देख कर आऊंको तो इस तरह से विष्णु रूप ने मेरे मित्र कंस को तपस्या करने पर विवश्च कर दिया पर फेर ऐसा क्या हुआ कि आप दोनों को नियंत्रन अपने हाथों में लेना पड़ा महराज कंस राजपारियों के लिए उपलब्द नहीं थे कहीँ अव्यवस्था ना भेले और विद्रो की अगणी न सूदे इसे सुरिश्शिद करने के लिए हमने महराज कंस के जाली हस्ताक्षन की। अधिक से अधिक कर लगा है वो सब किया जो महराज कंस किया करते थे हमने आपके मित्रों और अपने सौमे के साथ कोई शड़ेंतर नहीं किया केवल उनकी और स्वैम की रक्षा की है और जब संकट की पद्चाप सुनाई दी तो आप दोनों इस कटबुतली को कंस बनाकर सामने ले आए और फिर चारों दिशाओं में कंस का भय स्थाफित कर दिया उत्तम अति उत्तम आप जित्ती वार बोलोगे मैं आप जित्ती बार बोलूंगा मैया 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 बाई मैया मैया बाई बाई है जे कैसे हो गयो, मेरी दृष्टी ठीक कैसे हो गई? इत्ता बल आगयो, कि लाटी क्या हो सकता ही ना है? सारे फल तो मैंने लल्ला को दे दिये थे, तो अचानक ये टोकरे भारी कैसे हो गई? ये सब तो मुझे नहीं चाहिए था? पर ये सब आपने अर्चित किया है महिया पर ये सब आपने अर्चित किया है महिया पर ये सब आपने अर्चित किया है महिया नंद लाला? हाँ महिया ये सब आपने अर्चित किया है आपने अर्चित किया है ये थाइबने अर्चित कि आपने आपने ये मह तो आपने चाहिए वॱिप्ध ard गर कनो या प्रम्यूख प्राइट अ गरीट उन्वे कहीं भेह मुई है टी हां तो एमा माज भीजिद के लाषी हां तो एमा जो प्रबू इतना बड़ा आशिरवात इतना बड़ा उपकार जे मुझे कौन से पुनियों का फल मिलो है प्रबू ठीका चाहे आपके फल बिख्ये हो या नहीं चाहे आपने फ्रेम कुछ खाया हो या नहीं हर्दीर मेरे मंदीर में एक फल से जिव अर्पित किया है आपने ये उन सभी फलों का फॉल है महिया प्रभू मेरी भक्ति का फल तो मुझे पहले ही मिल चुको है आपके दर्शन पागे आपको अपने गोज में बिठाके और आपके साथ लाड़ दुलार करके उस अनमल फल के आगे प्रभू इन रतनमोतियों को कोई कोई मुली अब जब तक आप मेरे प्राणों को अपने में समान ही लेते मैं यहीं बैठी रहूँगी आपके नागा तब करती रहूँगी तापके इच्छा शिगर पूरी होगी मैया जिन्हे नारायन ने स्वय मुक्ति दे दी हो उन्हें मैं क्या दे सकता हूँ भक्संतुश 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 प्रॉप क्यों है? बोलना? प्रॉप क्यों है बोलना?